नमस्कार। दोपहर को संदेशा मिला कि प्रधान सेवक आज छः बजे राष्ट्र के नाम एक संदेश देंगे, मैसेज देंगे। उन्होंने खुद ट्वीट करके बताया था, यानी ये लिस्टेड इवेंट था। लेकिन हमारे न्यूज़ चैनल्स वो एकदम ऐसे शुरू हो गए कि जैसे आ, किसी इवेंट का जो टॉप आर्टिस्ट होता है वो सबसे आखिर में आता है, उस ढंग से शुरू हो गए कि चार घंटे रह गए हैं अब वो आ रहे हैं, तीन घंटे रह गए हैं अब वो आ रहे हैं, दो घंटे रह गए हैं वो आ रहे हैं। वो क्या पेश करेंगे? क्या वो ये पेश करेंगे या वो पेश करेंगे? आज का इवेंट कैसा होगा, उनकी परफॉर्मेंस कैसी रहेगी? अब आधा घंटा रह गया है, धीरज बनाए रखिए, बस वो आते ही होंगे। पंद्रह मिनट रह गए, एक मिनट रह गया, साठ सेकंड रह गए। माने रनिंग कमेंट्री एक लिस्टेड इवेंट की। जी, जितने भी प्रधानमंत्री हुए हैं हमारे यहाँ, सब ने राष्ट्र को अलग अलग मौक़ों पर संबोधित किया है, राष्ट्र के नाम संदेश दिया है। कभी भी इस तरह की रनिंग कमेंट्री और जैसे दिल थाम के बैठो अब उनकी बारी आई, ये न्यूज़ चैनल्स का काम है क्या? ये काम तो चोबदार किया करते थे पहले कि राजा धीराज, हाँ सो एंड सो महाराज दरबार में आने वाले, और वो भी उनके आने से पहले ही किया करते थे, या शहनशाह पधार रहे हैं, या हाँ, मुग़ल आज़म वगैरह फिल्मों में देखा जैसे। ये चोबदारों का काम होता है, न्यूज़ चैनल्स का काम नहीं होता कि बस वो आने ही वाले हैं। खैर वो आए, इस दफ़े आठ के बजाय छः दफ़े आए। बहुत लोग कयास लगा रहे थे कि छः बजे ही क्यों, आठ बजे क्यों नहीं। कुछ तो कुछ कुछ लोगों ने तो यहाँ तक कह दिया कि सात बजे आईपीएल शुरू होता है, इसलिए व्यूअरशिप वहाँ शिफ्ट हो जाती है। बहरहाल जो भी रहा, वो छः बजे आए और उन्होंने वही बातें की जो हम पहले से ही जानते हैं। यानी याद रखिए, जब तक दवाई नहीं तब तक ढिलाई नहीं। वो बारह मिनट के करीब बोले, बारह तेरह मिनट के करीब बोले, सब निराश हो गए। सबको उम्मीद थी कि कोई या आशंका थी कहें कि कोई ऐसा ऐलान हो जाएगा जैसे पहले हुए थे, लेकिन उन्होंने अच्छी बातें कही, वही बातें जो हम पहले से जानते हैं। वो सिर्फ कोविड पर बोले और त्योहारों का जो मौसम है वो शुरू हो रहा है, वैसे शुरू तो जन्माष्टमी से हो गया था और चलेगा बैसाखी तक। तो उन्होंने बधाई भी दी लोगों को, जिसमें ईद भी शामिल थी। और कोविड के बारे में ही बोले तेरह मिनट की उन्होंने ये कहा कि जब तक दवाई नहीं तब तक ढिलाई नहीं। ये एक नया नारा था जो अपने आप में बहुत अच्छा नारा है और लोगों को समझना चाहिए इसे। फिर उन्होंने रामचरितमानस का हवाला दिया, कहा कि रिपुरुज पावक पाप प्रभु आही गनियन छोट करी।
यानी आग, शत्रु, पाप यानी की हुई गलती और बीमारी, इन्हें कभी छोटा नहीं समझना चाहिए। जब तक इनका पूरा इलाज ना हो जाए इन्हें हल्के में नहीं लेना चाहिए। बड़ी ऊंची बात कही, सही बात करी। इसके हर स्तर पर कई मतलब निकाले जा सकते हैं कि इस वक्त आग कहाँ लगी हुई है, इस वक्त दुश्मन कौन है, पाप क्या है यानी की हुई गलती, कौन सी गलती की है, और बीमारी क्या लग गई है, ये भी देखना ज़रूरी है। इन्हें कभी छोटा नहीं समझना चाहिए। जब तक इनका पूरा इलाज ना हो जाए इन्हें हल्के में नहीं लेना चाहिए। बहुत बढ़िया बात की। बहरहाल एक बात उन्होंने और कही कि कबीर दास को उन्होंने कोट किया, पक्की खेती देख के गर्व किया किसान, पक्की खेती देख के गर्व किया किसान, अजहूँ झोला बहुत है घर आवे तब जान। यानी किसान जो है अपनी खेती जब लहलहाते हुए देखता है कि पक गई है फसल मेरी, उसको उसको बड़ा गर्व होता है। लेकिन तब तक गर्व ना करो, अभी बहुत झोल है इसमें, जब तक खेती घर ना आ जाए तब तक गर्व मत करो, उसके बाद ही खुश हो लो, जो मर्जी कर लो। बहरहाल हम सिर्फ इतना ही कहेंगे कि उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया में भी जागरूकता का संदेश फैलाएं, तो हम पहले भी कह चुके हैं, हम करते ही आए हैं, एक बार फिर कह रहे हैं कि मास्क जो होता है ना, वो नाक से नीचे नहीं पहना जाता, नाक के ऊपर पहना जाता है। हम अक्सर देखते हैं लोग या तो सिर्फ मुंह ढक कर चलते हैं और नाक खुला होता है, या मुंह से भी नीचे होता है, यहाँ पर होता है। इसमें नेता भी शामिल हैं, इसमें अफसर भी शामिल हैं। हाँ, जब टेलीविज़न कैमरा सामने आता है तो एकदम हटा देते हैं। तो हमारा संदेश तो ये कि मास्क ऊपर तक पहनिए। ये उन्होंने कहा है कि सोशल मीडिया अपनी जिम्मेदारी निभाए, हम निभा रहे हैं। तो हम जिक्र कर रहे थे प्रधान सेवक का जो आज राष्ट्र के नाम संबोधन था उसका, उसमें कबीरदास को उन्होंने कोट किया। मैं एक बार फिर उसको मैं पढ़ता हूँ, दोहराता हूँ। पक्की खेती देख के गर्व किया किसान, अजहूँ झोला बहुत है घर आवे तब जान। सिर्फ लहराती फसल को देखकर ही खुश होना काफ़ी नहीं है, जब तक फसल घर में ना आ जाए तब तक आ, तब जानना, खुशी तब मनाना। हम ज़रा इस बात को आगे ले जा रहे हैं, जब तक फसल अनाज की मंडियों तक ना पहुंच जाए, जब तक किसान को एमएसपी ना मिल जाए, तब तक कोई गर्व मत करो, कुछ मत करो। ये जो नए फार्म बिल लाई है सरकार, केंद्र सरकार, उसको लेकर आज Punjab में एकदम विरोध का, संघर्ष का बिगुल बज गया। कैप्टन Amarinder Singh ने तीन नए बिल इंट्रोड्यूस किए हैं जो यूनानिमसली सब ने पास कर दिए हैं। इन बिलों के मुताबिक मैं आपको बता दूं, एक है farmers produce trade and commerce promotion facilitation special provisions, and दूसरा है Punjab amendment bill 2020, फिर दूसरा है essential commodity special provisions and Punjab amendment bill 2020, और तीसरा है farmers empowerment and protection agreement on price assurance and farm services special provision Punjab amendment bill 2020। Amarinder Singh का सीधा साधा केस ये है कि जो एग्रीकल्चर है, खेती किसानी है, वो राज्य का विषय होता है, केंद्र सरकार इसमें दखल नहीं दे सकती, आ, लेकिन केंद्र ने इसे इग्नोर किया इस बात को। Amarinder Singh बोले, I find it very strange what the government of India wants to do. मुझे बहुत हैरानी हो रही है कि भारत की जो केंद्र सरकार है वो करना क्या चाहती है आखिर। ओ, उसके अलावा जो बिल केंद्र सरकार ने पेश किए थे उस पर राष्ट्रपति ने भी दस्तखत कर दिए थे, उसको लेकर राज्यों में खासकर Punjab और हरियाणा में किसानों में बहुत गुस्सा है, आंदोलन चल रहा है, रिपोर्टिंग ना के बराबर हो रही है। इसलिए ये जो कबीर ने कहा था, हमें भी लगा कि ज़रूरी है कि पक्की खेती देख के गर्व किया किसान, सिर्फ फसल लहला रही है, हाँ, कटाई का वक्त आ गया है, हाँ, अजूँ झोला बहुत है, बहुत झोल है अभी भी इसमें, घर आवे तब जान, जब घर आ जाएगी फसल कट के तब खुश होना। हम कह रहे हैं कि घर नहीं, जब अनाज मंडियों में चली जाएगी, जब एमएसपी मिलेगा। एमएसपी के बारे में हम आपको पहले भी बता चुके हैं, एमएस स्वामीनाथन की कमेटी बनी थी, उसने सी टू एक फॉर्मूला बनाया था और किसान उसका डेढ़ गुना ज़्यादा मांग कर रहे हैं, जो एम एस स्वामीनाथन ने भी माना था। सी टू का फॉर्मूला होता है, एक ए टू होता है, एक एफ एल, उसमें एफ एल माने फैमिली लेबर होती है, लेकिन सी टू जो होता है उसमें क्या क्या होता है मैं आपको बता दूं, पहले भी बता चुके हैं। कॉस्ट ऑफ सीड, बीज की कीमत, फिर जो मजदूरी है, चाहे वो इंसानी मजदूरी हो, लेबर जो है श्रम, चाहे वो जानवरों की मजदूरी हो, बैल जहाँ जहाँ हैं और दूसरे जानवर हैं, और मशीन की मजदूरी हो, हार्वेस्टर ट्रैक्टर वगैरह जो लगते हैं, बीज की मैंने फर्टिलाइज़र, मैन्योर, ये जो खाद वगैरह होते हैं, अच्छा फिर कीटनाशक दवाएं और और जो कीमतें आती हैं उनको ए टू माना गया है। उस पर अगर फैमिली लेबर भी लगा लें कि परिवार काम कर रहा है खेत में, तो उसकी भी लेबर, उसका भी जो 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 श्रम है उसकी कीमत मार्केट के हिसाब से लगाई जाए, एफ एल। तो ये होता है A two plus F L. C two ये है कि उसमें अगर ज़मीन अपनी है तो अगर बटाई पे ली होती, किराए पे ली होती, तो कितना किराया होता वो भी ऐड किया जाए, और अगर अपनी है तो उस अरसे तक जो मार्केट की कीमत है उस ज़मीन की, उस पर इंटरेस्ट, ब्याज भी लगाया जाए और फिर उसका डेढ़ गुना किसान को दिया जाए। इसको बोलते हैं सी टू। और यही स्वामीनाथन कमीशन ने भी सजेस्ट किया था, डेढ़ गुना सी टू का, किसान यही मांग कर रहे हैं। इसलिए शायद ये कबीर का जो दोहा है सही बैठता है कि सिर्फ घर आ गई फसल कट के तब भी नहीं मान करना, जब तक अनाज मंडियों में नहीं जाता, जब तक एमएसपी नहीं मिलता, जब तक कोई सरकारी ढाल नहीं होती, तब तक सिर्फ किसानों को छोड़ देना बाज़ार की, मार्केट की फोर्सेस के लिए उनके सामने ये ठीक बात नहीं है। मार्केट फोर्सेस में वही बड़े बड़े खिलाड़ी आएंगे और वो अपनी मन मर्ज़ी करेंगे और जो मर्ज़ी लोग कहते रहे। किसान के पास जो एक ढाल रही है एमएसपी की, वो रहनी चाहिए। यही आज जो Punjab की असेंबली में यूनानिमसली तीन बिल पास हुए हैं। आने वाले बृहस्पतिवार को Donald Trump और Joe Biden में एक प्रेसिडेंशियल डिबेट होनी है। वहाँ पर एक पुरानी परंपरा है कि जो राष्ट्रपति के ओहदे के लिए चुनाव लड़ रहे हैं वो आमने सामने डिबेट करते हैं। वहाँ पर एक पुरानी परंपरा ये भी है कि स्टेट ऑफ द नेशन, वो भी साल में एक दफ़े राष्ट्रपति वो वहाँ के जो संसद है उसको देता है कि पूरे देश की स्थिति क्या है, वो रिपोर्ट होती है, वो इलेक्शन की स्पीच नहीं होती है। बिल्कुल इसी तरह जब आमने सामने डिबेट होती है तो बड़े सभ्य तरीके से होती आई है। जो मुद्दे हैं उस पर तर्क और उसका जवाब और फिर और सवाल, उसका जवाब, विमर्श जिसे हम बोलते हैं। ये नहीं कि मतलब थोप दो अपनी बात, एक तरफा बात ना, दोनों कैंडिडेट आमने सामने होंगे। हमारे यहाँ वो परंपरा नहीं है। हमारे यहाँ तो प्रेस कॉन्फ्रेंस तक करने की परंपरा अब ख़त्म हो गई है। बहरहाल, तो अब थर्सडे को, बृहस्पतिवार को जो डिबेट होगी उसमें एक म्यूट बटन लगा होगा। म्यूट बटन का मतलब ये है कि जब Donald Trump बोल रहे होंगे तो Joe Biden का जो माइक्रोफोन है वो पहले दो मिनट तक म्यूट रहेगा ताकि वो बीच में टोक ना सके। इनको अपना दो मिनट पूरा करने दो, अपनी प्रस्तावना बनाने दो, और फिर जब Joe Biden बोलेंगे तो Donald Trump का म्यूट बटन रहेगा, उनके माइक्रोफोन को म्यूट कर दिया जाएगा दो मिनट के लिए, ताकि Joe Biden अपनी बात कह सके, ट्रंप उनमें टोका टाकी ना कर सके। वो ऐसा इसलिए हुआ था कि जो पिछली डिबेट थी आ, उसमें ट्रंप ने, Donald Trump ने बार बार टोका टाकी की थी, बहुत ज़्यादा टोका था Joe Biden को, और उसमें मतलब Joe Biden ने, ट्रंप ने बहुत ही इल टेम्पर्ड जो होता है ना कि मतलब गुस्से से भरी हुई स्पीच की थी और मतलब जिसका शिष्ट संवाद नहीं था वो, और Joe Biden ने भी उसके बाद उनकी बेइज्जती करी थी। तो इस बात को देखते हुए इस दफ़े दोनों के माइक्रोफोन म्यूट कर दिए जाएंगे पहले दो दो मिनट के लिए, और फिर पंद्रह मिनट डिबेट होगी ताकि एक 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 करके एक दूसरे के जो तर्क है उसको काटा जा सके।
आ, एक एक दौर तो ऐसा आ गया था इस डिबेट में, पिछली डिबेट में, कि Joe Biden को कहना पड़ा will you shut up man. हमारा भी बहुत दिल करता है जब टेलीविज़न के न्यूज़ चैनल्स पर जब डिबेट्स देखते हैं, बहुत कंडक्ट करी हैं, सालों साल करी हैं, दिल तो कई दफ़े किया था कि will you shut up man, लेकिन हम संयम रखने वाले लोग हैं, हमने कभी भी भाषा की मर्यादा नहीं लांघी। तो हम उम्मीद करते हैं कि इस तरह का जो mute बटन है हमारे न्यूज़ चैनल्स पर भी लागू होगा और ये नौबत नहीं आएगी हमारे न्यूज़ एंकर्स को कहने की कि will you shut up man. रोज़ की तरह आज के शो का समापन एक कविता से। कविता प्रोफेसर कुलदीप सलिल की है। प्रोफेसर कुलदीप सलिल दिल्ली यूनिवर्सिटी में अंग्रेज़ी साहित्य के प्रोफेसर रहे हैं। जैसे और मेरे प्रोफेसर्स रहे हैं, उन्होंने भी मुझे पढ़ाने की कोशिश की, कामयाब नहीं हो पाए। बहरहाल उर्दू में बेहतरीन शायरी करते हैं। सरदार खुशवंत सिंह जब ज़िंदा थे तो वो अपने कॉलम में malice towards one and all regularly लगातार कुलदीप सलिल साहब की कविता छापते रहते थे, उनकी शायरी छापते रहते थे। तो सलिल साहब कहते हैं, ज़माने भर को समझाने लगा हूँ, ज़माने भर को समझाने लगा हूँ, बुढ़ापे की तरफ जाने लगा हूँ। ज़माने भर को समझाने लगा हूँ, बुढ़ापे की तरफ जाने लगा हूँ, मेरी रफ्तार काफ़ी ठीक है अब, मैं राह चलतों से टकराने लगा हूँ। मेरी रफ्तार काफ़ी ठीक है अब, मैं राह चलतों से टकराने लगा हूँ। मेरी ईमानदारी हंस रही है, मैं तोहफे पा के मुस्काने लगा हूँ। किया है जिक्र उसने आज मेरा, माफ़ कीजिए, किया है जिक्र उसने आज मेरा, सुना जब से है इतराने लगा हूँ। कठिन है रास्ता मंजिल का सो मैं, कठिन है रास्ता मंजिल का सो मैं, सफ़र से पहले सुस्ताने लगा हूँ। मेरे बच्चे सुकून से सो रहे हैं, मेरे बच्चे सुकून से सो रहे हैं, मैं अब रातों को घर आने लगा हूँ। मैं झूठा हो के भी सच्चा ही निकला, मैं झूठा हो के भी सच्चा ही निकला, मैं सच के गीत जो गाने लगा हूँ। मैं झूठा हो के भी सच्चा ही निकला, मैं सच के गीत जो गाने लगा हूँ। हुए हैं ख़त्म सारे काम सो अब, हुए हैं ख़त्म सारे काम सो अब, सलिल मैं इश्क फरमाने लगा हूँ। हुए हैं ख़त्म सारे काम सो अब, सलिल मैं इश्क फरमाने लगा हूँ, ज़माने भर को समझाने लगा हूँ, बुढ़ापे की तरफ जाने लगा हूँ। नमस्कार।
अब खबरें पाइए सबसे पहले हमारे मोबाइल न्यूज एप्लीकेशन पर। Android या iOS प्लेटफॉर्म पर जाइए, HW News Network को सर्च कीजिए, डाउनलोड कीजिए और अपनी सुविधानुसार भाषा का चयन कीजिए। खबरों की भीड़ में अपने काम की खबर पाते रहिए।